हेलो फ्रेंज में प्रतिक्षा एंड वल्कम बैग तो माई यूट्यूब चैनल प्रतिक्षा फ्लावर काड़नी तो दोस्तों आज का हमारा प्लांट है गुलाब का फ्लांट आप देख सकते हैं मेरे गुलाब पे कितनी धे सारे फूल आए हैं तो अगर मांसून में आपके आपने गुलाब प्लांट पर कोई भी नई इन ग्रोथ नहीं हो रही है ना उसमें ना अई अ Simmons युदि आ रहे है तो दोस्तों आज में एपको बताऊंगी आप अपने गुलाब पे मांसून में कौन से काम करें जिससे आपके गुलाब पे नए ने ब्रांचिस और वेशल सूड निकले और धे सारी कलिया और फूल बनाएं और साथे साथ दोस्तों मैं आपको आज गुलाब में एक ऐसे इंस्टेंट होम बेड लिकुर फर्टिलाइजर के बारे में बताऊंगी जो अगर आप अपने गु मांसून आ गया है सावन का महीना भी सुरू हो गया है पर दोस्तों आपकी गुलाब पे ना ही कोई ग्रोथ हो रही है ना ही देशारे फूल बने रहे हैं तो दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगी मांसून में आपको अपने गुलाब के प्लांट में कौन-कौन से काम करने ह जिससे आपका गुलाब का प्लांट इस तरह से धे सारी कलियां और फूल बनाएं आए जान लेते हैं कौन-कौन से केर टिप्स आपको अपने गुलाब के प्लांट पे करनी है अपने गुलाब की मिठ्टी को बनाया है अगर दोस्तों आप अपने गुलाब की मिठ्टी को वेल्जेन बनाते हैं तो उसमें बारिस का पानी नहीं रुकेगा अगर आपने वेल्डरन मिट्टी नहीं बनाई है और बाईश का पानी गुलाब की मिट्टी में रुका तो आपके गुलाब की जड़ में फंगस लगना शुरू हो जाएंगे और वहां से आपका गुलाब का प्लान खराब होना शुरू हो जाएगा तो दोस्तों आप अपने गुलाब की मिट्टी को वेल्डरन मिट्टी बनाई है जिससे आपका गुलाब का प्लान जो है बारिश के पानी में भी बहुत अची तरह से ग्रोध करें आपको अपने गुलाब के प्लांट में ओर वाटरिंग नहीं करने क्योंकि दोस्तों बारिश आल्रेडी हो रही है आपके गुलाब के प्लांट में आल्रेडी पानी है तो आप सोचेंगे कि बारिश बंद होगी है तो हम इसमें वाटरिंग कर दें तो ऐसा आप ना करें आ और इसकी मिट्टी को सुखाएं, धूफ हो रहें तो इसकी मिट्टी को सुखाएं, फिर जाके आप इसमें वाटरिंग करें. केरिटिफ नमबर चार, आपको अपने गुलाब के प्लांट में अगर इस तरह से सुखी हुई फूल मिल रही हैं, सुखी हुई कल्या मिल रहे हैं या सुखी हुई पत्या मिल रही हैं तो आप उसे कट करके निकाल ले, आप ऐसे से सनिटाइज हुई कैची लीजिए और इसक क्योंकि दोस्तों अगर यह गुलाब के प्लांट पे रही तो इसकी सारी एनरजी मिट्टी की यही ले लेंगी और आपके गुलाब के प्लांट में कोई नई ग्रोथ नहीं होगी यह देखिए सुखी उपत्या हैं यह भी निकाल दीजिए जिससे आपका गुलाब का प्ला तो दोस्तों यह मैंने ले लिया है प्यास का चिलका आज मैं इसी प्यास के चिलके से होममेड लिक्ट फर्टिलाइजर बनाओंगी अब मैं दोस्तों इस प्यास के चिलके को इस जार में भर ले रही हूं यह देखिए मैंने लगबग थोड़ा सा प्यास का चिलका लिया है अब मैं इसको इसमें भड लेती हूं अब मैं लगबख इसमें आधा लीटर पाइन डाल देती हूं । पाइन जाना हैं और साथी कि मोंके को सबीदेने भी respuesta के निए five essa लग्वा को काटके शोड़िपलने भरपूर más मातरा में सलफर और नाइट्रोजन है जो गुलाब की मिट्टी को बहुत अच्छी उर्वरक्षमतर प्रदान करेगा और अलोवेरा में 10-15 मिनरल्स है भरपूर मातरा में जो हमारे गुलाब को ग्रोथ करने में बहुत अच्छी तरह से सहायता प्रदान करेगा यह मैंने दोनों चीज को मिला लिया है अब दोस्तों मैं इसे लगभग 24 घंटे के लिए शेमिशेड एरिये में ड्रक्ट दूंगी 24 घंटे के बाद दोस्तों 24 घंटे पूरे हो चुके हैं अब हम अपने लिक्विट फर्टिलाइजर को देखते हैं यह देखी आप कितना अच्छा कलर आया है अलोवेरा और प्यास के चिलके ने साथ मिलके अपना कलर छोड़ा है और एक अच्छा और कालगेट लिक्विट फर्टिलाइजर बने के तयार हो रहा है अब दोस्तों हम इस्को चान लेते हैं जान लेकर लिया है है और अब दोस्तों कितना अच्छा कलर आया हुआ है एक अच्छय लिक्विट फर्टिलाइजर बने के तग्यार हो गया है लेकिन दोस्तों हम इसको ऐसे ही अपने प्लांट में नहीं देंगे अब हम इसे पानी के साथ डिलूट करेंगे तो लगभग यह आधा लीटर लिकुट फर्टिलाइजर है तो हम दोस्तों इसमें आधा लिटर यह पानी डारेंगे यह देखे दोस्तों अब यह बहुत अच्छा फर्टिलाइजर बन के प्यार हो गया अब मैं इसको इसे मिला दे रही हूं अब दोस्तों हम इसे अपने प्लांट में देंगे तो आप देंस पहले अपने प्लांट की घुडाई कर लीजिए फिर उसके बाद यह उसमें वेसल सूट बनेंगे ब्रांचे साइंगी ब्रांचे साइंगी तो नहीं नहीं कलिया होंगी कलिया फिर फूल बनाएंगी जो काफी अच्छा लगेगा आपका गुलाब का प्लांट तो दोस्तों अगर आप इसे पंदर एक महिने पर देते हैं तो निश्यत रूप से पाएंगे जैसा मैंने इस प्लांट पर दिया है तो आप देख सकते कितने दादा फूल आया है तो अगर मेरी यह वीडियो और फटिलाइजर आपको अच्छी लगी हो तो मेरी इस वीडियो को लाइक करें अपने फ्रेंज के साइज को शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रू पूल ही सब्सक्राइब करें थैंक्स पर वाचिंग